हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है बहुत ही खूबसूरत से पत्तों वाले प्लांट के बारे में है। जैसे देखिए, ये फूलों वाले प्लांट होते हैं, ये भी बहुत ही खूबसूरत होते हैं। कुछ कलरफुल Leaves वाले प्लांट होते हैं, वो भी बहुत ही खूबसूरत होते हैं। मगर आज मैं आपसे शेयर करूंगी कुछ वेरिएशन वाले, जिनके पत्तों में बहुत ही खूबसूरत सा वेरिएशन होता है, तो वो शेयर करूंगी आपसे। ये सभी प्लांट मेरे गार्डन में लगे हुए हैं और इनके नेम प्राइस इस वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला प्लांट देखिए, स्टार लाइट फाइकस। बहुत ही खूबसूरत सी फाइकस की एक टाइप है और ये पूरा साल हमारे गार्डन में बने रहते हैं। तो जितने भी प्लांट आपसे शेयर करूंगी तो पूरा साल ही बने रहते हैं वो, और परमानेंट प्लांट हैं। तो देखिए, ये प्लांट आपको हंड्रेड रुपीज़ तक नर्सरी पे मिल जाता है और इसको आप जब भी लाएँ आठ दस इंच के गमले में लगाएं और वेल ड्रेन मिट्टी में लगाएं, ज़्यादा पानी मत दें। सुबह की एक दो घंटे की धूप में रखें, बाकी समय अच्छी ब्राइट लाइट हो, सेमी शेड एरिया हो, फिर ये बहुत ही अच्छे से चलता है। और इस तरीके से रखेंगे तो ये सालों साल आपके गार्डन में जो है बना रहेगा और पूरा साल इसी तरीके से खूबसूरती अपनी बिखेरता रहेगा। तो देखिए, दूसरा प्लांट भी फाइकस का ही है, बहुत ही खूबसूरत से इसके भी पत्ते होते हैं और इसका नाम है ट्रायंगुलर फाइकस। हार्ट शेप के इसके Leaves होते हैं। ये भी आपको छोटा प्लांट मिल जाएगा सौ डेढ़ सौ रुपये तक नर्सरी में। ये प्लांट थोड़े से कॉस्टली रहते हैं, मगर पूरा साल हमारे गार्डन में बने रहते हैं। ज़्यादा पानी इसको भी पसंद नहीं होता है और ना ही ज़्यादा धूप। इसको भी सुबह की एक दो घंटे की धूप में आप रख सकते हैं। सर्दी के दिनों में कोहरे में नहीं रखना है और ज़्यादा पानी नहीं देना है। और फिर ये प्लांट हमारे गार्डन में सालों साल जो है बने रहते हैं और देखिए इस तरीके से खूबसूरती बिखेरते हैं। तो अगला प्लांट देखिए अरेंथेमम है। तो अरेंथेमम भी इसी तरह का प्लांट है। इसमें और भी कलर वाले प्लांट होते हैं, मगर ये वेरिएशन वाला है। देखिए, स्टार्टिंग में इसका जो Leaves है वो एक ही कलर में निकलता है, मगर बाद में बाद में जो है वेरिएशन इसके पत्तों में आ जाता है। तो ये प्लांट पचास रुपये का आपको नर्सरी पे मिल जाता है, मगर पूरा साल रहता है। सर्दी में थोड़ा सा आप इसको पानी कम दें तो ये फिर अच्छे से चलेगा और सर्दियों में थोड़ा सा डॉर्मेंसी में रहता है, मगर बाकी समय जो है अच्छे से इस तरीके से इसके पत्ते आते हैं। मगर इसमें फूल भी आते हैं, मगर बिना फूलों के भी ये प्लांट जो है बहुत ही खूबसूरत लगता है अपने पत्तों के साथ में। तो इसको भी आप लगा सकते हैं अपने गार्डन में, ये भी परमानेंट प्लांट है। तो देखिए, ये साइक्लामेन का प्लांट है और ये भी बहुत ही खूबसूरत से पत्तों के साथ में होता है और इसमें फूल भी खिलते हैं, मगर ये प्लांट सर्दियों में चलता है। परमानेंट मैं इसको नहीं कह सकती हूँ क्योंकि गर्मियों में ये प्लांट ख़राब हो जाता है, मगर सर्दियों के दिनों में ये आपको आसानी से नर्सरी पे टू हंड्रेड या टू फिफ्टी तक मिल जाता है। तो देखिए, ये एग्लोनिमा की कुछ टाइप्स हैं। तो ये परमानेंट प्लांट हैं, सर्दी गर्मी बरसात में बने रहते हैं, मगर सर्दियों में आप इसको कोहरे से बचाएंगे, ऐसी जगह रखेंगे जहां इनको बहुत ज़्यादा ठंड नहीं लगे। इंडोर में रख सकते हैं और ज़्यादा पानी नहीं देना है इनको सर्दी के दिनों में, तो फिर ये पूरा साल बचे रहते हैं। मेरे प्लांट जो आप देख रहे हैं मेरे पास ये दो दो या तीन तीन सालों से हैं। तो इस तरीके से मैं हर साल इनको सेव कर लेती हूँ। और देखिए कितने ही खूबसूरत इनके अलग अलग डिज़ाइन में जो है पत्ते हैं।
तो खूबसूरती ये बिखेरती हैं, इनमें फूल आते हैं मगर बहुत जब प्लांट मैच्योर हो जाता है, मगर बिना फूलों के भी ये प्लांट बहुत ही खूबसूरत लगते हैं अपने प्लांट पत्तों के साथ। और इनके प्राइस की बात करूँ तो सौ से लेके दो सौ रुपये तक ये मिल जाएगा आपको नर्सरी पर। तो देखिए ये एवरग्रीन प्लांट है जो पूरा साल हमारे गार्डन में बना रहता है और बहुत ही कम प्राइस में पचास साठ रुपये में आपको नर्सरी पे मिल जाता है। और देखिए इस तरीके से बहुत ही खूबसूरत ये एक इंडोर प्लांट है जिसको सुबह की एक दो घंटे की धूप, बाकी समय सेमी शेड एरिया हो, अच्छी ब्राइट लाइट हो, वेल ड्रेन सॉइल हो, आठ से लेके जो है दस इंच के गमले में इसको आप लगा सकते हैं। और ज़्यादा पानी इसको भी पसंद नहीं होता है, हल्का सा जो मॉइस्चर है मिट्टी में बना रहे और साल में दो या तीन बार आप इसको फर्टिलाइज़ कर सकते हैं ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र से, तो सालों साल हमारे गार्डन में बना रहेगा। देखिए ये मनी प्लांट की एक टाइप है इंजॉय पोथोस। तो देखिए बहुत ही खूबसूरत सा ये भी प्लांट होता है, तो इसको भी लगा सकते हैं आप, सौ रुपये तक ये आपको नर्सरी पे मिल जाता है। और देखिए अगला है मार्बल क्यून, तो ये भी हंड्रेड रुपये तक ही आपको मिलेगा नर्सरी पे। तो ये भी परमानेंट प्लांट हैं, सर्दी गर्मी बरसात में चलते रहते हैं। और देखिए ये ये है गोल्डन पोथोस, तो ये सभी के घरों में लगा हुआ ही रहता है। इन दिनों आप इसको कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। मेरा जो आप प्लांट देख रहे हैं, मैंने एक डेढ़ महीना पहले ही इसको कटिंग से ग्रो किया है और देखिए कितना खूबसूरती से ये इन दिनों ग्रो करते हैं। तो रिबन ग्रास भी इस तरह का ही प्लांट है जिसके पत्तों में बहुत ही अच्छा सा वेरिएशन होता है और पूरा साल ये प्लांट इसी तरीके का बना रहता है। सर्दी हो, गर्मी हो, बरसात हो, इसको किसी भी सीज़न का जो है असर नहीं होता है। और गर्मी के दिनों में इसमें फूल भी आते हैं। देखिए अभी मेरे प्लांट पे वाइट कलर के फूल भी आ रहे हैं, देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको। तो इसको आप Hanging basket में गमले में लगा सकते हैं। बार बार इसको रिपोर्टिंग पसंद नहीं होती है। एक बार जब आप नर्सरी से लाएँ तो जिस भी गमले में लगाना है लगा सकते हैं। ये भी आपको पचास साठ रुपये का नर्सरी पे मिल जाता है। और इसको भी वेल ड्रेन सॉइल में लगाना है। बहुत ज़्यादा पानी इसको भी नहीं पसंद होता है और ना ही बहुत ज़्यादा धूप। तो देखिए कॉर्न प्लांट है, तो कॉर्न प्लांट को धूप बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। पचास साठ से लेके सत्तर अस्सी रुपये तक प्लांट आपको नर्सरी पे मिल जाता है। कटिंग कहीं से मिले तो ये कटिंग से बहुत ही इजीली ग्रो हो जाता है। और देखिए इस तरीके से बहुत ही खूबसूरत ये इंडोर प्लांट है जो बहुत ही लो मेंटेनेंस है। इसको भी आप आठ से दस इंच के गमले में लगाएं, वेल ड्रेन सॉइल में लगाएं। बहुत ज़्यादा पानी इसको भी पसंद नहीं होता है। हल्का सा जो मॉइस्चर है मिट्टी में बना के रखें तो ये आपके घर में घर में सालों साल चलेगा। डाइफन भी क्या बहुत ही खूबसूरत से वेरिएशन के साथ में होता है। ज़्यादा पानी इसको नहीं पसंद होता है। पचास साठ रुपये का या सौ रुपये तक ये नर्सरी पे आपको मिल जाएगा। कटिंग मिले तो कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं, इजीली ग्रो हो जाता है। सर्दी के दिनों में या गर्मी के दिनों में ज़्यादा पानी इसको नहीं चाहिए होता है। छः से लेके आठ इंच के गमले में आप इसको लगा सकते हैं और वेल ड्रेन सॉइल में लगाना है, धूप में इसको भी नहीं रखना है।
अच्छी ब्राइट लाइट आपके घर में जहाँ आती हो वहाँ पे इसको रख सकते हैं, इंडोर में भी रख सकते हैं और बहुत ही खूबसूरती से ये आपके गार्डन में चलता रहेगा अगर आप इसको ज़्यादा पानी नहीं देंगे और ना ही धूप में रखेंगे। तो देखिए ये शेफलेरा का प्लांट है। तो शेफलेरा भी इसी तरह का ही प्लांट है जो बहुत ही कम केयर में चलता है और पूरा साल इसी तरीके का बना रहता है। पचास साठ से लेकर सत्तर अस्सी रुपये तक आपको मिल जाएगा, डिपेंड करता है कि आप कितना बड़ा प्लांट ले रहे हैं। तो इसको भी जब लाएँ नर्सरी से तो वेल ड्रेन सॉइल में लगाना है। स्टार्टिंग में आप इसको आठ दस इंच के गमले में लगाएं, जैसे बड़ा हो जाए तो फिर गमले का साइज़ बढ़ा सकते हैं। वेल ड्रेन सॉइल में लगाना है और ज़्यादा पानी नहीं देना है, हल्का सा जो मॉइस्चर है मिट्टी में बना के रखना है। ये पूरा साल गार्डन में इसी तरीके से बना रहता है। तो अगला प्लांट देखिए स्पाइडर प्लांट है। तो ये भी बहुत ही खूबसूरत से वेरिएशन के साथ होता है। इसको आप hanging basket में, छोटे गमले में, इस तरीके से कप में लगा सकते हैं और इंडोर में रख सकते हैं। इसको भी धूप जो बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है। सेमी शेड एरिया में अच्छी ब्राइट लाइट में बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है और तीस चालीस रुपये तक ये नर्सरी पे मिल जाता है। इसको भी वेल ड्रेन सॉइल में ग्रो करना है, ज़्यादा पानी इसको भी पसंद नहीं होता है। तो सिंगोनियम के देखिए ये जो नॉर्मल सी टाइप होती है तो उसमें के पत्तों में भी इस तरीके से वेरिएशन होता है। कटिंग से ग्रो हो जाता है। नर्सरी पे तीस चालीस रुपये तक आपको मिल जाएगा ये आसानी से और अच्छे से पूरा साल इसी तरीके से बना रहता है। तो डेविल्स बैकबोन की जो Variegated टाइप होती है, देखिए इस तरीके से बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट होता है जो पूरी गर्मियाँ इस तरीके का अपने पत्तों के साथ हरा भरा बना रहता है। सर्दी में थोड़ा सा ये डोरमेंसी में रहता है। इसका छोटा प्लांट अगर आप नर्सरी से लेते हैं तो तीस चालीस रुपये तक आपको मिल जाएगा। कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, इजीली ग्रो हो जाता है। कटिंग मिले तो ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। इसको ज़्यादा पानी नहीं पसंद होता है और ना ही ज़्यादा धूप। सुबह की एक दो घंटे की धूप में आप इसको रख सकते हैं। पानी जब ही देना है जब इसकी मिट्टी बिल्कुल ड्राई हो जाए। देखिए वंडरिंग जू का प्लांट भी इसी तरह का ही प्लांट है जो बहुत ही खूबसूरत लगता है अपने वेरिएशन के साथ में। तो देखिए ये भी प्लांट कटिंग से ग्रो हो जाता है। नर्सरी से लेने जाएंगे तो पचास रुपये तक मिल जाएगा। एक बार ले आएंगे तो सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा और कटिंग लगा लगा के आप इसके ढेरों प्लांट बना सकते हैं। और देखिए इतना ही ये खूबसूरत लगता है। तो इसको आप hanging basket में, छोटे बड़े गमले में कहीं भी लगा सकते हैं। तो अगला प्लांट देखिए ये है सेंसिवेरिया, इसके भी पत्तों में वेरिएशन होता है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ प्लांट जिनको आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं खूबसूरत पत्तों के लिए, Variegated पत्तों के लिए। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो उसको like कीजिएगा, मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा। तो thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।